नमस्ते दोस्तों मैं हूँ बविता आप सभी का स्वागत कर दी हूँ बवितास किचन में आज हम बनाने वाले हैं सुजी का निव मिठाई ये मिठाई निव हूँ एकदम बिल्कुल निव है खाने में क्रिस्पी और कुरकूरा लगती है ये मिठाई का खासियत ये है कि आप ये मिठाई बनाके लोड अपलोड करेंगे तफिरा मालके देखी और बनाई इतना टेश्टी है कि एक बर बनाईएगा तो बार बार बनाईए इसलिए बनाईए ठीक है तो कि चलते हैं हम लोग वीडियो के तरफ एक चमेच घी डालें जब घी गरम हो जाए तो 200 गरम सूजी हम मोटी वाली या बारिक वाली कोई भी सूजी वीज़ कर सकते हैं हम 500 गरम का पेकट लिये हैं तो पूरा का पूरा डाल देंगे डाल के चलाते रहे हैं पास से 10 मिनट लगती है इसका कलर चेंज होने में ये भूरा कलर हो जाएगा उसके बाद हम इसमें चीनी डालेंगे देखिए ये हो गया भूरा कलर अब हम इसमें चीनी डालेंगे हम 1500 गरम चीनी डाल दे रहे हैं हम 800 गरम सूजी लिये हैं तो 1500 गरम चीनी यूज़ कर रहे हैं अब कम या ज़्यादा कर सकते हैं अब हम गेस का आच कम कर देंगे ताकि चेनी नीचे से लगे नहीं अब हम इसका चलाते रहेंगे छोड़ेंगे नहीं बिल्कुल ये तो नीचे से लग जाएगे अब ये इलाची डाल देते हैं इलाची डालके पाच मिनट और चलाएंगे आज धीमी है तो चीनी पीघलने से अराम से पीघल जाएगे देखिए पीघल गई चीनी अब देख सकते हैं ये लगभग तयार है अब इसमें हम जो आपको ड्राइफूट पसंद है वो आप डाल सकते हैं इसमें हम काजू, किस्म सानीस और बेदा ढल देंगे हैं थोड़ा थोड़ा ढ़ल देंगे हैने च troph here देखिए अप को भ्रते लात्म के लिए हैं उपर से नीसे आपको जो पसंद है निकाल देंगे, उसी में, देखें, हम थाली लिए हैं, तो थाली में हम थोड़ा सा घी लगा ले रहे हैं, घी लगाने के बाद, हम इसी में सारा निकाल देंगे, अभी बहुत गरम है, इसलिए समहल के निकाल लिएगा, हम सारा निकाल देंगे, और इसी में सेट कर देंगे, आपको मोटा पतला जितना चाहिए उतना आप कर सकते हैं हम इसमें मेडियम ही रखेंगे ना मोटा रखेंगे ना पतला मेडियम हम रख रहे हैं अब देखिए हम सेट कर दे रहे हैं आपको जैसे सुबी दाहों वैसे सेट कीजिए हम चम्मच के साहता से कर रहे हैं अब चार को तरफ से अच्छा से सरिया अब हम जो बचायत है गानी सिंग के लिए वो उपर से डाल दे रहे हैं सारा का सारा डाल देंगे फिर चमच से थोड़ा दबा देंगे ताकि हम जब काटेंगे तो निकलेगा नहीं अच्छा से दबा दीजिए दस से बार मिनेट इसको छोड़ ठंडा होने के लिए, ठंडा होने के बाद हल्का गरम में ही काटेंगे, पूरे तरह से ठंडा नहीं होने देंगे, ने तो अच्छा से कटता नहीं है, हल्का गरम में काट देंगे, काटने के बाद भीर हम 10 मिनट और छोड़ेंगे, ताकि पूरा तरह से ठंडा हो जाए, उसक आपको अच्छा अगर वीडियो लगता है तो आप सेर किजिए लाइक किजिए और कमेंट किजिए आप जल से जल बनाईए और बना के बताईए कि कैसा आपका बना